फ्रेंड्स साथियों, गुड मॉर्निंग। बहुत बहुत स्वागत रहेगा आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। और परीक्षा के बीच दोस्तों बीपीएससी के चैयरमेन अतुल प्रसाद जी का यहाँ पर एक ट्वीट निकल के आया है, देख सकते हैं यहाँ पर। और ये ट्वीट जो है आज का है, मॉर्निंग का है, चार बज के अट्ठाईस मिनट पर ये ट्वीट जो है किया गया है। इसमें यहाँ पर देख सकते हैं क्वालिफाई कटअप को लेकर बातें कही गई है, टीआरई देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों आइए देखते हैं इसका क्या मतलब, आखिर जो है इसका क्या मतलब निकल के आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं टीआरआई उम्मीदवारों को याद दिलाना जाता है, याद दिलाया जाता है कि रिक्त संख्या के 75 प्रतिशत तक उम्मीदवारों का चयन करने के लिए एक योग्यता Cutoff में छूट दी जाएगी। अभ्यर्थियों की संख्या जो भी कम हो, ठीक है। यहाँ बताया गया है कि 75 प्रतिशत सीट अगर उम्मीदवार से नहीं, मतलब नहीं भरा जाता है तो यहाँ पर Cutoff को डाउन किया जा सकता है। यानी आप लोग दोस्तों अब समझ गए होंगे कि क्वेश्चन का कितना लेवल हाई था, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों एक जो है बातें कही गई है, यहाँ पर देख लीजिए। यहाँ पर दूसरा नंबर बातें कही गई कि facial recognition system is being to use, यहाँ पर किया जाएगा, इस सिस्टम का यूज किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आगे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें लिखा है कि ऐसे में उन्हें सलाह दी जाती है कि वे ऐसी प्रतिक्रिया व्यवहार ना करें जो उनके खिलाफ हो, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं बीपीएससी चैयरमेन ने भी माना कि क्वेश्चन का लेवल जो है हाई था, ठीक है। और बाद बाकी आज का क्वालिफाई पेपर है, अच्छे से दीजिए आप लोग, और जो भी रहेगा आगे का अपडेट आपको हम देते रहेंगे। फिलहाल के दोस्तों इतना ही अपडेट।